जब से आमादी पार्टी की सरकार पंजाब में आई है तब से उसको किवल एक ही काम है कि शोशल मीडिया पे अर्विन केजरिवाल की जो पोल खोले क्योंकि आमादी पार्टी दंगायों की पार्टी वलतकारियों की पार्टी हत्यारों की पार्टी और देश द्रोहियों का सम्मान करने वाले जो लोग हैं वो संगठित गुंडों का घ्रों का आमादी पार्टी है उसका कोई पॉल खोले उसके खिलाफ वो तुरंथ पंजाब पुलिस को मुकदमा दर्श करकर उसको घर बेज़ देते हैं उन्होंने मेरे खिलाब भेजा मेरे तो हर दूसरे दिन भेजते हैं इसके साथ चात्वीत हमारे दिली में परवक्ता रास्ते सची व्युवा मुर्चा में भाहित जन्दर बग्गा के बेज़ा महिला मुर्चा में काम करने वाली महन पृति गांधीजी के खिलाब भेज़ा अब मैंने सुनाय कुमार विश्वास के खिलाब कुई उन्होंने पंजाब पुलिस को भीज़ा और भी कही निताओं के घर बेज़िये ऐसे में आम आद्मी पार्टी ने पुलिस को क्या बना दिया पंजाब की वह पुलिस जिसने आतंग बाद का सफाया किया जिसने वहाँ पर रहते वेज़्य देश द्रोह का काम करने वाले लोगों को मौत के घट उतार दिया आज उस पंजाब पुलिस गया काम दिदिया और कि वो जो है भाजपा के निताओं के खर नोटिस सर्फ करते फिरेंगे भरजी जिसको हाई कोट स्टेक कर देता है अभी मेरे वाले केस में मुझे पता चला कि हाई कोट ने पंजाब ने उसकी प्रोसिडिंग को स्टेक कर दिया है और उसके बाद अब जितने भी केस होंगे व अमादी पार्टिय ऑफ ने साब हमारे नाम से अपराधी काप कापा करता था आज हम किसी के घर जाते तो डरते हुए हम जानते फ़र्जी काम करने के लिए जा रहे हैं आमाधी पार्टी को सोचना पड़ेगा और विशेषकर उनको जिन्होंने आमाधी पार्टी को वोट या जो आमादी पार्टी के कारे करता है कि वो किस दल के कारे करता है जो राजनेतिक दिवेश के कारण राज्य में अपराद बड़े हत्याएं हो बलतकार हो लूट पाटों उन अपरादियों को नहीं पकड़ेगी बलकि दूसरे नेताओं को जो उसके खिलाब फोल खुलता ह जो सच बोलता है उसके खिलाब जाकर के कानूनी कारवाई के नाम पर उन्हें पुलिस से प्रतार ना देगी यह सोचना पड़ेगा वरना अर्विंद केजरीवाल यह ध्यान रखना कि आप जो यह आग लगा रहे हैं उसमें खुद जिल्स होगे और कोई नहीं